नमस्कार, आदाब। आपका मेरी अपनी महफिल में एक बार फिर इस्तकबाल है, स्वागत है। मैंने एक दिन पहले ही Ismat Chughtai साहिबा का novel Ajeeb Aadmi पूरा किया है। अब उस novel की सारी किस्तें मेरे YouTube channel पर दस्तयाब हैं, उपलब्ध हैं, अवेलेबल हैं। आप जब चाहें तब सुन सकते हैं। जिन्होंने अब तक ये novel नहीं सुना है, मैंने सोचा उन लोगों की खातिर इस novel की कुछ बातें बताता चलूं। तो कुछ बातें Ismat Chughtai के novel Ajeeb Aadmi के बारे में। Ajeeb Aadmi हिंदी फिल्मी दुनिया से ताल्लुक़ रखता है। जी हाँ, novel Ajeeb Aadmi हिंदी फिल्मी दुनिया से ताल्लुक़ रखता है। इसमें एक किरदार के ज़रिए पूरी फिल्मी दुनिया के माहौल और तरीक़ेकार को पेश किया गया है। इस novel का मरकज़ी किरदार धर्मदेव फिल्म इंडस्ट्री का नहायत मशहूर और कामयाब फिल्म स्टार है। ये शख्स अंदरूनी तौर पर एक अच्छा इंसान है और ज़हनी और जज्बाती तौर पर बेहतर और पुरअमन ज़िंदगी गुजारने का ख्वाहिशमंद है। लेकिन जिस माहौल का वो हिस्सा है वहाँ उसकी ये आरज़ुएं नाकाम रह जाती हैं, क्योंकि जा बजा उसके जज्बात और एहसासात इस माहौल की हकीकतों से टकराते हैं और उसे कदम लड़खड़ा जाते हैं। इब्तिदा में धर्मदेव मंगला से मोहब्बत करता है। मंगला भी उसे हासिल करने के लिए जान की बाजी लगा देती है। दोनों की शादी हो जाती है। लेकिन शादी के बाद जब धर्मदेव फिल्म की शूटिंग के दौरान जरीना के साथ काम करता है और जरीना उसके करीब आने की कोशिश करती है तो वो जरीना को झटक देता है।
और अपनी बीवी को फ़ोन करता है कि वो वहाँ आ जाए ताकि वो गलत जज्बों की दस्तरस से बच सके। लेकिन जब वो ज़रीना को अपनी फिल्मी पार्टी के दूसरे अफराद से घुल मिलकर बात करते देखता है तो उसे तकलीफ़ होती है। वो सोचता है कि ज़रीना सिर्फ डायरेक्टर से मोहब्बत करती है, उसके दिल में मेरे लिए कोई जगह नहीं है। उसके दिल में ख्वाहिश उभरती है कि बहरहाल ज़रीना उससे मोहब्बत करे। उसकी तबीयत का ये तज़ाद दरअसल उसके इंसानी फितरत का गम्माज़ है, जिसमें खैर व शर की आमेज़िश है। रफ्ता रफ्ता ज़रीना से उसकी दोस्ती मंज़र आम पर आ जाती है। नतीजे में उसकी बीवी उससे बदज़न हो जाती है और इंतकाम के तौर पर उसकी फिल्म में गाने गाने देना बंद कर देती है और दूसरे लोगों को भी उसके साथ ताउन न करने की नसीहत करती है। उसके बच्चे भी उससे नाराज़ रहते हैं। धर्मदेव परेशान हो जाता है। उसका गम गलत करने के लिए उसके दोस्त उसे एक तवायफ पद्मा के पास ले जाते हैं। यहाँ रागो रंग की महफिलों में वो खुद को डुबोने की कोशिश करता है, लेकिन अपने आप को संभालने में नाकाम रहता है। उसकी ज़िंदगी मंगला, ज़रीना और पद्मा के गिर्द उलझ कर दुश्वार हो जाती है। वो बार बार बीवी बच्चों को अपनी तरफ बुलाना चाहता है, उनकी मोहब्बत हासिल करना चाहता है ताकि उसे सुकून मिल सके, लेकिन वो वापस नहीं आते। उसका दोस्त भी अपने घर चला जाता है। दुनिया के तमाम रिश्ते नाते उससे मुंह मोड़ लेते हैं। वो हर एक की तरफ सुकून की खातिर बढ़ता है, लेकिन फिर शराब और ख्वाब आवर यानी नींद, लेकिन फिर शराब और ख्वाब आवर यानी नींद की गोलियां उसके सुकून का जरिया बनती हैं और यही चीज़ें उसे मौत से हमकिनार कर देती हैं। इसी तरह नॉवेल में धर्मदेव के किरदार के ज़रिए फिल्म इंडस्ट्री के अंदरूनी माहौल की तस्वीर कशी की गई है, जिसमें पूरी फिल्म इंडस्ट्री पर भरपूर तंज है।
इस नॉवेल की कहानी और इसके हीरो के, माफ़ कीजिएगा, इस नॉवेल की कहानी और इसके हीरो का अलमिया मशहूर फिल्मसाज और अदाकार गुरुदत्त की ज़िंदगी के बेहद करीब मालूम होता है, बेहद करीब मालूम होता है। फिर आऊँगा कुछ दिनों बाद, आपको इस्मत आपा की टेढ़ी लकीर सुनाना शुरू करूँगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आदाब।